Hello everyone, welcome to pseudocoder. मेरा नाम है Ravina. जो मुझे नहीं जानते, मैं softwareengineer हूँ और मैं एल्गोरिदम और datastructures पे मेरे यूट्यूब चैनल्स हैं। तो अगर आप किसी चीज़ के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या सिंपली सीखना चाहते हो तो प्लीज़, अ, मेरा चैनल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं और वहाँ पे आपको वीडियोस मिलेंगे। तो आज हम करने वाले हैं leetcode problem number 22 solve, जो है generate parentheses. तो पढ़ते हैं question. Given n pairs of parentheses, write a function to generate all combinations of well-formed parentheses. तो यहाँ पे क्या है कि हमें n एक इंटीजर दिया जाएगा और हमें ऐसे n pairs of parentheses बनाने हैं। N pairs मतलब एक पेयर में दो ब्रैकेट्स आएंगे। तो बेसिकली अभी यहाँ पे n equal to 3 दिया है, तो मुझे ऐसा वैलिड पैरेंथेसिस बनाना है, अ, सीक्वेंस जहाँ जो, अ, वो उस नंबर का हो। सो बेसिकली यहाँ पे एन थ्री है तो आप देखोगे यहाँ पे ये ओपन क्लोज है, यहाँ पे ओपन क्लोज ब्रैकेट्स है और यहाँ पे ओपन क्लोज। तो ऐसे कितने वैलिड आप सीक्वेंस बना सकते हो उतने आपको सीक्वेंस बनाने हैं और वो एक लिस्ट में डाल के रिटर्न करने हैं। तो, अ, आज हम ये प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं Backtracking यूज करके, जो एक काफ़ी इंटुएटिव सोल्यूशन है। तो स्टार्ट करते हैं, अ, नोटपैड पे जाएंगे। तो अब आज हम लेने वाले एग्जाम्पल n equal to 2 का। तो अब हम इसको करने वाले हैं Backtracking से सॉल्व। Backtracking के लिए सबसे पहले मुझे चाहिए है एक रिजल्ट लिस्ट या रिजल्ट एरे। तो मैं एक रिजल्ट एरे बना लूंगी। तो मैं करूंगी आर ई एस और उसको मैं करूंगी, रखूंगी एम्प्टी फिलहाल। अब मुझे ये पर्टिकुलर एल्गोरिदम के लिए तीन चीज़ें चाहिए। एक होगा मेरे लेफ्ट, अ, मेरे लेफ्ट पैरेंथेसिस कितने हैं, मेरे राइट पैरेंथेसिस कितने हैं और मेरे स्ट्रिंग्स, वो स्ट्रिंग्स जो मैं ये रिजल्ट में ऐड करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मेरा हो गया लेफ्ट, फिर है राइट और फिर है एस। अब मैंने मेरे वेरिएबल्स तो समझ लिए, अब मुझे सोचना है कि मेरी ब्रेकिंग कंडीशन क्या होगी। कोई भी रिकर्सिव एल्गोरिथम में ब्रेकिंग कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप अपनी ब्रेकिंग कंडीशन बराबर से नहीं लिख रहे हो तो आइदर आपका प्रोग्राम, अ, टाइम लिमिट एक्सीडेड में चला जाएगा, टाइम लूप में चला जाएगा, या तो आपको गलत रिजल्ट मिलेगा। तो इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी कंडीशन क्या होगी, जो ब्रेकिंग कंडीशन है वो। तो मेरी इस कंडी-, अ, इस सिनेरियो में मेरे पास लेंथ, अ, मेरे पास एन दिया है, ओके। मेरी ब्रेकिंग कंडीशन ये होने वाली है, मैं चेक करने वाली हूँ कि मेरे एस की लेंथ, मतलब जो मेरी सबस्ट्रिंग्स है जो मेरे रिजल्ट में जाने वाली है, उनकी लेंथ मेरे एन की डबल है क्या। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एग्जाम्पल में भी एन थ्री था, लेकिन उसका जो रिजल्ट है ईच स्ट्रिंग वो 6 लेंथ की थी। तो इसीलिए मेरी फर्स्ट कंडीशन होगी इफ मेरी length of S is equal to equal to two N, अगर ये ट्रू है तो मैं क्या करूंगी, मुझे मेरे रिजल्ट में उस स्ट्रिंग को ऐड करना है। तो मैं करूंगी रिजल्ट डॉट ऐड स्ट्रिंग।
सिंस ये ब्रेकिंग कंडीशन है, हम यहाँ पे करेंगे रिटर्न। ओके, ब्रेकिंग कंडीशन तो हो गई। अब हमें ये कंडीशन के बारे में सोचना है जो मेरा आउटपुट बिल्ड करेगा। तो फर्स्ट कंडीशन हम ये यूज करेंगे कि क्या मेरे left number of parenthesis n से कम है क्या। अगर मेरे लेफ्ट पैरेंथेसिस एन से कम है, इसका मतलब मैं और ओपनिंग पैरेंथेसिस डाल सकती हूँ, तो मैं वही करने वाली हूँ। तो अभी यहाँ पे देखेंगे हम, अगर मेरा l लेस देन n है तो मैं क्या करूँगी, मैं मेरे n, अ, मेरे लेफ्ट ब्रैकेट ऐड करूंगी। तो मैं करूंगी रिकर्सिव कॉल, फिर से यही फंक्शन को मेरा L में मैं एक ब्रैकेट ऐड कर रही हूँ, इसका मतलब मेरा L का काउंट बढ़ जाएगा। तो ये हो गया L प्लस वन। मेरा R का काउंट मैं वही रखने वाली हूँ, तो ये R ऐसे कैसे रहेगा और S में मुझे ओपनिंग ब्रैकेट ऐड करना है, तो फिर मैं करूँगी S प्लस ये पैरेंथेसिस, ये C नहीं है, ये पैरेंथेसिस है। ओके, तो ये हो गया हमारा लेफ्ट ब्रैकेट के लिए। अब हमें राइट ब्रैकेट के बारे में भी सोचना है। तो राइट ब्रैकेट में हम देखेंगे if right is less than left तो हम करेंगे रिकर्सिव कॉल। अब मैं right is less than left क्यों बोल रही हूँ, एन क्यों नहीं, क्योंकि मुझे उतने number of right brackets closing brackets चाहिए जितने मेरे पास लेफ्ट है। अगर मैं राइट ब्रैकेट पहले डाल दूंगी या ज़्यादा डाल दूंगी तो वो इनवैलिड हो जाएगा। तो इसीलिए मेरी कंडीशन होगी if my R is less than left, तो मुझे क्या करना है, तो मुझे फिर से DFS कॉल करना है। इस बार मैं राइट ऐड करने वाली हूँ, तो मेरा L रहेगा सेम, मेरा राइट हो जाएगा राइट प्लस वन और मेरा S हो जाएगा S plus closing bracket. Remember यहाँ पे मैंने राइट ऐड किया है इसलिए क्लोजिंग ब्रैकेट ऐड किया। ओके, तो अब ये हो गया हमारा एल्गोरिथम। अब देखते हैं इसे हम कैसे इम्प्लीमेंट होगा, ये कैसे इसका एग्जीक्यूशन कैसे होगा। तो, अ, हम स्टार्ट करेंगे n equal to 2 के एग्जाम्पल से। सो इनिशियली मेरा लेफ्ट रहेगा, म, आपको पता है मुझे बॉक्सेस बनाए, बनाना बहुत पसंद है, तो फर्स्ट इनिशियल कॉल जो जाएगा मेरे DFS फंक्शन को, उसमें मेरा L होगा 0, मेरा R होगा 0 और मेरा S होगा empty। अब जब मैं ये प्रोग्राम में जाऊंगी, मैं यहाँ पे आई फर्स्ट, फर्स्ट कंडीशन पे, तो हम इसको नंबर कर देते हैं, एक सेकेंड, ये है मेरी फर्स्ट कंडीशन, ये है मेरी सेकंड कंडीशन और ये है मेरी थर्ड कंडीशन। तो अब मैं फर्स्ट कंडीशन पे आई हूँ। फर्स्ट कंडीशन पे मैं चेक करूंगी क्या मेरी length of S is equal to equal to two N है क्या। अब मेरी लेंथ ऑफ एस देखिए अभी तो 0 है क्योंकि ये एम्प्टी है, तो है क्या equal to equal to two N? नहीं। ओके, सेकेंड कंडीशन पे जाएंगे। सेकेंड कंडीशन पे आ गए हम, यहाँ पे देख रहे हैं if L is less than N. अब मेरा एल तो 0 है, राइट, यहाँ पे एल है, ये जीरो है, 0 है, तो एल तो है लेस देन एन। तो अब क्या होगा, अब मेरे DFS फंक्शन को मैं कॉल करूंगी, मैं मेरे DFS फंक्शन को कॉल करूंगी।
एल को करूँगी एल प्लस वन, तो ये हो जाएगा वन। आर ऐसे ही रहेगा, आप देख रहे हो यहाँ पे लेफ्ट में फॉर्मूलाज, आर वैसे ही रहेगा, तो यहाँ पे जीरो, और एस में एक ओपनिंग ब्रैकेट ऐड हो जाएगा, तो यहाँ पे मैंने ओपनिंग ब्रैकेट ऐड कर दिया। ओके, सिंस अभी ये नया रिकर्सिव कॉल है तो उसको उसका खुद का बॉक्स मिलेगा, तो मैं यहाँ पे जाऊँगी और एक बॉक्स बनाऊँगी। तो बॉक्स में क्या इनपुट आया, वन आया, जीरो आया और एक ओपनिंग ब्रैकेट आया। कूल। फिर से मैं जाऊँगी फर्स्ट कंडीशन पे, क्योंकि ये रिकर्सिव कॉल है, जो जैसे ही हम खुद को रिकर्सिव फंक्शन को कॉल करेंगे वो फिर से उसके टॉप पे जाएगा या वो मेथड पे जाएगा। तो अब यहाँ पे मैं फिर से आ गई फर्स्ट कंडीशन पे, मैं चेक करूँगी if my length of S is equal to equal to two N. मेरी अभी लेंथ ऑफ एस वन है, वन फोर है, two N is nothing but four, is one equal to four? No. ठीक है, सेकंड कंडीशन पे जाएँगे। सेकंड कंडीशन पे आए, हम देखेंगे is my L less than N. N, L तो वन है और एन तो टू है, तो one is less than two, correct. तो हम फिर से जाएँगे और कॉल करेंगे डीएफएस फंक्शन को। तो अब यहाँ पे मेरा डीएफएस फंक्शन है जहाँ पे एल हो जाएगा एल प्लस वन, तो एल हो गया टू, आर सेम रहेगा और मेरे एस में एक ओपनिंग ब्रैकेट और एक ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ऐसे। ठीक है, अब फिर से हम टॉप पे चले गए। फर्स्ट कंडीशन है length of S is equal to equal to two N, मेरी लेंथ ऑफ एस अभी टू है, right. Okay, first of all ये डीएफएस रिकर्सिव कॉल है, तो सबसे पहले मैं उसको एक खुद का बॉक्स मिलेगा। ओके, अब हम जाएँगे फर्स्ट कंडीशन पे, ये तो हमने ऑलरेडी चेक कर ली, वो तो नहीं है टू एन पे। सेकेंड कंडीशन पे आए, is N L less than N, L अभी टू है तो two less than two, it's wrong, it's false. ठीक है, नेक्स्ट कंडीशन पे जाएँगे। तो अब हम आ गए थर्ड कंडीशन पे। थर्ड कंडीशन पे है is R less than L, R तो जीरो है, एल तो टू है, तो zero is less than two, yes. तो हम करेंगे ये वाले डीएफएस को कॉल, तो यहाँ पे डीएफएस कॉल आ जाएगा, एल सेम रहेगा, आर हो जाएगा वन और फिर एस में एक क्लोजिंग ब्रैकेट ऐड हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ऐसे। ठीक है, सिंस अभी ये नया कॉल हो गया रिकर्सिव कॉल, तो उसको एक नया बॉक्स मिलेगा खुद को। तो इसमें इनपुट क्या था, टू वन और दो ओपनिंग एक क्लोजिंग ब्रैकेट। ठीक है, फिर से चले गए स्टार्ट पे, is length of S equal to equal to two N, length of S तो थ्री है, इज थ्री इक्वल टू फोर, नहीं। ठीक है, सेकेंड कंडीशन पे चले गए, is my L less than N, L two है, two less than two, false. Next condition, R less than L, या माई आर इज वन, एल टू है, तो one is less than two, correct. तो हम फिर से करेंगे डीएफएस कॉल, तो यहाँ पे फिर से डीएफएस कॉल होगा जहाँ पे एल रहेगा सेम, तो एल हो गया टू, आर हो गया वन प्लस वन टू, वो इंक्रीमेंट होगा, और फिर लास्ट में स्ट्रिंग में हो जाएगा एक क्लोजिंग ब्रैकेट ऐड।
अभी सिंस ये नया कॉल है तो फिर से एक बॉक्स बनेगा जिसमें इनपुट है टू टू और फिर ये स्ट्रिंग। सिंस ये नया कॉल है ये ऊपर जाएगा सबसे पहले कंडीशन पे, is my length of S equal to equal to two N. अभी मेरी एस की लेंथ देखिए ये है फोर, राइट, और यहाँ पे टू एन भी है फोर। अच्छा, इसका मतलब ये इसके अंदर जाएगा और उसको रिजल्ट में ऐड कर देगा। तो जो मेरी एस की वैल्यू है जो है ये, वो हो जाएगी ऐड मेरे रिजल्ट में। अब रिजल्ट में ऐड होने के बाद ये कर रहा है रिटर्न। तो रिकर्सिव फंक्शन में रिटर्न हम कैसे करते हैं, ये बॉक्स से अभी रिटर्न किया तो ये चला गया यहाँ पे। अब मैं ये बॉक्स पे आ गई, पर ये बॉक्स पे हमने लास्ट क्या किया था आप इसको देख सकते हो, ये ऊपर की लाइन और नीचे की लाइन। तो यहाँ पे लास्ट में एक क्लोजिंग ब्रैकेट था, यहाँ पे दो क्लोजिंग ब्रैकेट है। इसका मतलब यहाँ पे मेरी ये थर्ड कंडीशन फॉलो हुई थी। थर्ड कंडीशन फॉलो हुई थी मतलब हमारा ऑलरेडी मेथड तो खत्म हो चुका है, तो ये फिर से हो जाएगा बैक ट्रैक। यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे भी देखोगे कि यहाँ पे भी एक क्लोजिंग ब्रैकेट ऐड हुआ था, इसका मतलब ये भी सेकंड कंडीशन है, तो ये फिर से हो जाएगा बैक ट्रैक। अब मैं यहाँ पे आ गई, ये इसमें हमने फर्स्ट कंडीशन सिर्फ की थी कॉल, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हो ओपनिंग ब्रैकेट है। ओके, तो इसका मतलब मेरी सेकंड कंडीशन हो गई थी। अब मैं जाऊंगी थर्ड कंडीशन चेक करने के लिए विद रिस्पेक्ट टू ये पैरामीटर्स जो इनपुट में आए थे मुझे। ठीक है, तो मैं देखूंगी is R less than L, मेरा आर क्या है जीरो, मेरा एल क्या है one, zero is less than one, yes, तो मैं करूंगी डीएफएस कॉल। तो यहाँ पे आ जाएगा एक डीएफएस कॉल जहाँ पे एल रहेगा सेम, तो एल क्या है वन, तो वन, आर हो गया आर प्लस वन, तो जीरो हो गया वन, और फिर एस में हम एक क्लोजिंग ब्रैकेट ऐड कर देंगे। तो अब मैंने एक नया डीएफएस कॉल किया। सिंस ये नया डीएफएस कॉल है, मैं करूंगी एक नया बॉक्स। तो यहाँ पे मेरे बॉक्स में इन इनपुट है वन, वन और ये। ठीक है, मैं फिर से गई स्टार्ट पे, मैंने देखा is my length of S equal to two N, क्या length of S is two, two is equal to four, नहीं, ठीक है, सेकेंड कंडीशन पे चले गए। Is my L less than N, क्या मेरा लेफ्ट, लेफ्ट अभी वन है, वन लेस देन टू, यस, तो अब हम करेंगे डीएफएस कॉल। तो डीएफएस कॉल करेंगे, एल हो जाएगा एल प्लस वन, तो ये हो गया टू, आर रहेगा सेम और मेरे जो स्ट्रिंग है उसमें एक ओपनिंग ब्रैकेट ऐड हो जाएगा।
सिंस नया कॉल नया बॉक्स, तो अभी टू वन और ये। अब मैं ऊपर गई फिर से फर्स्ट कंडीशन पे, is length of S equal to four, नहीं three is equal to four, no false. Second condition पे गई, L is less than N, L two है, is two less than two, no, ठीक है, थर्ड कंडीशन पे चले गए हम। Is R less than L, तो आर है मेरा one, is one less than two, yes, ठीक है, तो अभी ये हो जाएगा मेरा फंक्शन कॉल। तो यहाँ पे मैं एल रहेगा सेम, आर हो जाएगा प्लस वन, तो वन प्लस वन टू, और उसमें एक क्लोजिंग ब्रैकेट ऐड हो जाएगा। तो ये हो गया ये। अभी नया कॉल है तो नया बॉक्स, इसमें मेरे पास आ गया टू टू और ये स्ट्रिंग। अब मैं जाऊंगी फिर से फर्स्ट कंडीशन पे। फर्स्ट कंडीशन पे गई, चेक किया, is length of S equal to equal to four. अभी आप देखोगे यहाँ पे जो लेंथ है स्ट्रिंग की ये है फोर, तो अब क्या होगा, मेरे रिजल्ट में ऐड हो जाएगा वो। तो यहाँ पे मेरे रिजल्ट में मैंने ऐड कर दिया और उसके बाद में हो जाएगा ये रिटर्न। तो अगर आप देखोगे यहाँ से रिटर्न करके ये गया यहाँ पे। अब यहाँ पे मैंने क्या किया था, लास्ट में क्लोजिंग ब्रैकेट ऐड किया था, इसका मतलब ये लास्ट कंडीशन है, तो यहाँ से भी ये रिटर्न हो जाएगा। अब यहाँ पे, यहाँ पे आने के बाद ये था ओपनिंग ब्रैकेट, इसका मतलब यहाँ पे सेकंड कंडीशन, अ, ये हुई थी, एग्जीक्यूट हुई थी, तो इसका मतलब मेरी थर्ड कंडीशन अभी बाकी है। तो मैं जाऊंगी थर्ड कंडीशन पे, चेक करूंगी, is my R less than L, R is one, L is one, is one less than one, no, okay, method यहाँ पे खत्म हो गया, ठीक है। अब मैं ये बॉक्स से फिर से चले जाऊंगी यहाँ पे। अब आप यहाँ पे देखोगे कि यहाँ पे मैंने ओपनिंग ब्रैकेट का भी कॉल हो गया मेरा, मेरा क्लोजिंग ब्रैकेट का भी कॉल हो गया, इसका मतलब ये भी मेथड एंड है। तो यहाँ से ये चले जाएगा इनिशियल इस पे, और जैसे ये इनिशियल इस पे चला जाएगा इसका मतलब कि इसने सारे जो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशंस है सारे इसने कर लिए सर्च, तो इसका मतलब ये रिजल्ट जो है ये ही मेरा एक्चुअल रिजल्ट है। तो देखते हैं हम इसको अभी कोड में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, सबसे पहले हमें DFS मेथड चाहिए, तो मैं करूंगी DFS create. मुझे फर्स्ट क्या चाहिए था, लेफ्ट, तो मैं करूंगी लेफ्ट, फिर सेकंड था मेरा राइट पैरामीटर और मेरे पास एक स्ट्रिंग होनी चाहिए। देन सबसे पहली कंडीशन क्या थी, हम चेक करने वाले हैं कि मेरी length of S two N है क्या, तो मैं वो करूंगी if length of S is equal to two into N तो क्या करेंगे हम, मेरे रिजल्ट में अपेंड करेंगे, क्या अपेंड करेंगे, मेरी स्ट्रिंग, और फिर उसके बाद करेंगे रिटर्न। नेक्स्ट कंडीशन क्या थी, नेक्स्ट कंडीशन थी is my left less than n. अगर मेरा लेफ्ट लेस देन एन है तो मैं करूंगी फिर से DFS कॉल, उसमें क्या होगा, मेरा लेफ्ट इंक्रीमेंट करूंगी मैं, सो लेफ्ट प्लस वन, मेरा राइट वैसा ही रहेगा और एस स्ट्रिंग में मैं ऐड करूंगी ओपनिंग ब्रैकेट। सिमिलरली मेरे राइट की condition, right is less than left, अगर मेरा राइट लेफ्ट, अ, से कम है तो मैं करूंगी DFS कॉल, लेफ्ट रहेगा वैसे ही, राइट हो जाएगा राइट प्लस वन और एस में कर दूंगी ऐड क्लोजिंग पैरेंथेसिस। अब DFS फंक्शन तो हो गया, तो और क्या चाहिए था, सबसे पहले तो रिजल्ट चाहिए, रिजल्ट स्टोर करने के लिए तो रिजल्ट बना लिया, और उसके बाद लास्टली मुझे चाहिए मेरी DFS फंक्शन का कॉल। तो लेफ्ट था ज़ीरो, राइट था ज़ीरो और इनिशियली मेरी स्ट्रिंग थी एम्प्टी। लास्ट में हम रिटर्न करेंगे रिजल्ट। तो देखते हैं इसको रन करके। ओके, सबमिट। ओके, तो आप देखते हो, देखोगे कि ये एक्सेप्ट हो रहा है सोल्यूशन। तो इसकी टाइम और Space Complexity के बारे में बात करते हैं। एक्चुअली यहाँ पे मैंने, अ, leetcode की भी टाइम और Space Complexity देखना ट्राई किया, लेकिन ये काफ़ी अजीब है। तो इसकी एक्चुअली टाइम और Space Complexity निकालना, अगर आप बहुत एक्यूरेटली निकालने जाओगे तो इट्स वेरी वियर्ड। आप देखोगे four is to N upon root N. तो, अ, इससे इसका एक सिंपल वे है करने का, जो अप्रोक्सीमेट Time Complexity है जो आप इंटरव्यूज में एक्चुअली बोल सकते हो, तो वो ये है कि जब भी आप कोई बाइनरी, ये, ये तो हमारा एक ट्री टाइप स्ट्रक्चर हो गया, राइट। यहाँ पे मैं, आ, तो फॉर एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ कि अभी यहाँ पे क्या हो रहा था मेरे फंक्शन में, जो भी मेरा DFS का फंक्शन था वो दो और DFS कॉल्स कर रहा था, राइट। यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे एक फर्स्ट DFS कॉल है और यहाँ पे है मेरा सेकेंड DFS कॉल। तो एवरी टाइम मैं दो कॉल कर रही थी DFS के, फिर वापस उसके अंदर भी मैं दो कॉल कर रही थी, तो मैं दो कॉल कर रही थी, तो ये काइंड ऑफ क्या हो गया, बाइनरी ट्री हो गया। और अगर आप देखोगे तो हर इसमें मैं दो इसमें एंड कर रही हूँ। अगर ज-, अभी आ, कभी आप ऐसे सिनेरियो में देखते हो कि कोई एक चीज़ खुद को दो बार कॉल करी है या दो बार उसका प्रोसेसिंग हो रहा है, तो उसकी Time Complexity एक्चुअली हो जाती है टू रेस टू एन। अब इसकी Time Complexity हो गई टू रेस टू एन, लेकिन हमारे सिनेरियो में एन क्या है, भले ही हमें एन थ्री दिया है, बट हमें कितने कॉम्बिनेशन, हमें कितने पैरेंथेसिस आते हैं एन इक्वल टू थ्री में, six, which is nothing but two n. तो यहाँ पे हमारा एन एक्चुअली टू एन है, तो ये हमारा ऐसे हो। अगर आप इसकी Space Complexity देखना चाहते हो तो Space Complexity में एक्चुअली आप देखोगे तो हमने यहाँ पे एक्चुअली यूज़ किया है जस्ट एक रिजल्ट जो स्ट्रिंग्स स्टोर करेगा, लेकिन स्पेस लगता है ये DFS फंक्शन एग्जीक्यूट होने के लिए। तो उसकी Space Complexity क्या होगी, कितने बार वो नोड्स बनाएगा, कितने बार ट्रैवर्स करेगा, तो उसकी Space Complexity भी होगी two raise to two N, जो कि सेम है Time Complexity का। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया हो। इसका कोड मैं मेरे GitHub चैनल पे डा-, अ, मैं मेरे GitHub रिपो में डालूंगी, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी। अगर आपके, आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर आपको मेरे ऐसे वीडियोस देखना चाहते हो फ्यूचर में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ये मेरे चैनल को बहुत हेल्प करेगा। And thank you so much for watching. You have a good day. I will see you next time.